नमस्कार दोस्तों, YouTube channel Sahitya Adhyayan पर आपका स्वागत है और आज हम पढ़ रहे हैं अपनी की पुस्तक आरोह, यानी कि हिंदी। तो आरोह का भाग एक जो कि आपकी एमपी बोर्ड से 2021 से शुरू हो चुका है। अगली परीक्षा मध्य प्रदेश बोर्ड वालों की इसी पुस्तक से होगी। एनसीईआरटी की पुस्तक है ये। एनसीईआरटी में ये कोर्स पहले से है, सीबीएसई में और अन्य राज्यों में भी। तो चलिए इस पार्ट की हम शुरुआत करते हैं। ये अब एमपी बोर्ड के भी काम आएगा और बाकी बोर्ड्स के भी, ठीक है। तो एनसीईआरटी की आपकी पुस्तक है आरोह। चलिए शुरुआत करते हैं कक्षा दसवीं का पार्ट दो। तो पार्ट दो का नाम है मियाँ नसीरुद्दीन। तो देखिए मियाँ नसीरुद्दीन ये जो पार्ट है इसकी लेखिका हैं कृष्णा सोबती। तो आप सबकी पुस्तक में पहले कृष्णा सोबती जी का जीवन परिचय दिया है, देखिए आप उसको देख सकते हैं। उनका जन्म दिया है सन 1925 में गुजरात में, पश्चिमी पंजाब, वर्तमान में जो पाकिस्तान में है, ठीक है। पहले पहले भारत में लगता था, उस जगह पर हुआ है। उनकी प्रमुख रचनाएं दी हैं जिंदगी नामा, दिलो दानिश, ए लड़की, समय सरगम उपन्यास है, डाढ़ से बिछुड़ी, मित्रों मरजानी, बादलों के घेरे, सूरजमुखी अंधेरे के कहानी संग्रह है उनका, और हम हशमत शब्द चित्र और संस्मरण है, ठीक है। तो ये तो इनके बारे में प्रमुख रचनाएं हो गई। अब देखिए इनके प्रमुख सम्मान भी हैं, साहित्य अकादमी सम्मान है, हिंदी अकादमी का शलाका सम्मान है, साहित्य अकादमी की महत्तर सदस्यता सहित अनेक राष्ट्रीय पुरस्कार इनको प्राप्त हुए। तो बहुत बड़ा नाम है कृष्णा सोबती जी का हिंदी कथा साहित्य में। और अगर आप देखें तो उनका परिचय आप आगे भी पढ़ सकते हैं, आपकी पुस्तकों में दिया है। तो हम बिना देरी किए मियाँ नसूरी नसीरुद्दीन पाठ की शुरुआत करेंगे। तो मियाँ नसीरुद्दीन पाठ जो है आपकी बुक में बड़ा है, पाठ तो सभी बड़े हैं, तो हम पूरा पाठ पढ़ने के बजाय हम उसका सारांश जान लेते हैं। उसके बाद हम इसके अभ्यास पर यानी प्रश्नोत्तरों पर आते हैं। तो चलिए इस पाठ के सारांश की शुरुआत करते हैं। तो देखिए इसका सारांश कुछ इस प्रकार होगा कि मियाँ नसीरुद्दीन शब्द चित्र हम हशमत नामक संग्रह से लिया गया है। मियाँ नसीरुद्दीन नसीरुद्दीन जो है एक शब्द चित्र है, ठीक है। शब्द चित्र यानी कि चित्र के द्वारा शब्द खींचे जाते हैं और ये हम हशमत नाम के इनके संग्रह से लिया गया है। इसमें खानदानी नानबाई मियाँ नसीरुद्दीन के व्यक्तित्व, रुचियों और स्वभाव का शब्द चित्र खींचा गया है। मियाँ नसीरुद्दीन अपने मसीहाई अंदाज से रोटरी पकाने की कला और उसमें अपनी खानदानी महारत बताते हैं। वे ऐसे इंसान का भी प्रतिनिधित्व करते हैं जो अपने पेशे के पेशे को कला का दर्जा देते हैं और करके सीखने को असली हुनर मानते हैं, ठीक है। तो वो अपने जो पेशा है उनका रोटरी बनाने का, उसको रोटरी पकाने का, उसको वो एक कला मानते हैं, मसीहाई अंदाज में बनाते हैं और उसको कला का दर्जा देते हैं और उसको करके सीखने का असली हुनर मानते हैं, ठीक है। ये उनका व्यवहार है। मियाँ नसीरुद्दीन इसके मुख्य पात्र हैं और उन्हीं के नाम पर ये पूरा के पूरा शब्द चित्र है, ठीक है। तो लेखिका बताती हैं कि एक दिन वह मटिया महल के गदवैया मोहल्ले की तरफ निकली तो एक अंधेरी व मामूली सी दुकान पर आटे का ढेर सनते देखकर उसे कुछ जानने का मन हुआ। पूछताछ करने पर पता चला कि यह खानदानी नानबाई मियाँ नसीरुद्दीन की दुकान है। ये छप्पन किस्म की रोटियां बनाने के लिए मशहूर हैं। देखिए ऊपर धोखे में हमसे रोटरी लिख गया था, रोटरी नहीं है रोटी है। तो ये रोटियां बनाने के लिए मशहूर हैं और ये छप्पन प्रकार की रोटियां बना लेते हैं। तो वहाँ पर उन्होंने लेखिका ने आटे का ढेर लगा हुआ देखा। ठीक है, तो उनने जानने की कोशिश की तो पता चला कि ये जो खानदानी नानबाई, नानबाई जो नान होती है ना, नान जिसमें रोटियां पकाई जाती हैं, उसके इसके कारण उन्हें नानबाई बोला जाता था। तो नानबाई मियाँ मसीरुद्दीन, मियाँ नसीरुद्दीन की ये दुकान है। ये छप्पन किस्म की रोटियां बनाने के लिए मशहूर है। तो मियाँ चारपाई पर बैठे बीड़ी पी रहे थे। उनके चेहरे पर अनुभव और आंखों में चुस्ती व माथे पर कारीगर के तेवर थे। उनका एक अलग ही अंदाज था। उनके चेहरे पर अनुभव झलक रहा था क्योंकि छप्पन प्रकार की रोटियां बनाने की कला उन्हें आती थी। आंखों में उनके चुस्ती थी, दुरुस्त थे वो, और माथे पर कारीगरी के तेवर उनके दिखाई दे रहे थे। पूरा अंदाज था। लेखिका के पूछने पर, प्रश्न पूछने पर की बात पर उन्होंने अखबारों पर व्यंग्य किया। वे अखबार बनाने वाले व पढ़ने वाले दोनों को निठल्ला समझते हैं। वो कहते हैं कि जो अखबार बनाने वाले हैं उनके पास कोई काम नहीं है, पढ़ने वाले उनके पास कोई काम नहीं है। लेखिका ने प्रश्न प्रश्न पूछा कि आपने इतनी तरह की रोटियां बनाने का गुण कहाँ से सीखा? तो उन्होंने बेपरवाही से जवाब दिया कि यह उनका खानदानी पेशा है। इनके वालिद मियाँ बरकत शाही नानवाई थे और उनके दादा आला नानवाई मियाँ कल्लन थे। उन्होंने खानदानी शान का एहसास करते हुए बताया कि उन्होंने यह काम अपने पिता से सीखा है, मतलब खानदानी ही ये उनके हुनर में शामिल था। नसीरुद्दीन ने बताया कि हमने यह सब मेहनत से सीखा। जिस तरह बच्चा पहले अलिफ से शुरू होकर आगे बढ़ता है या फिर कच्ची पक्की दूसरी से होते हुए ऊंची जमात में पहुंच जाता है, उसी तरह हमने भी छोटे छोटे काम, बर्तन धोना, भट्टी बनाना, भट्टी को आंच देना आदि करके यह हुनर पाया। उन्होंने जब लेखिका ने पूछा कि आपने ये सब कैसे सीख लिया, तो उन्होंने बोला अचानक कुछ भी नहीं होता। जैसे बच्चे को पहला अक्षर सीखना पड़ता है अलिफ बे ते से, और धीरे धीरे करके वो आगे बढ़ता है, छोटा बड़ा ए बी सी डी पढ़ते हुए। तो ऐसे ही हमने भी पहले छोटे छोटे काम किए, जैसे बर्तन धोना, भट्टी बनाना, भट्टी को आँच देना, और धीरे धीरे करके ऊपर बढ़ते गए, तब जाकर हमने ये हुनर पाया। तालीम की तालीम भी बड़ी चीज़ होती है। खानदान के नाम पर वे गर्व से फूल उठते। तालीम जब उनके खानदान के बारे में पूछा जाता तो उनको बहुत गर्व होता था, बहुत प्राउड फील होता था, क्योंकि खानदान से ही उन्होंने ये कला सीखी थी। उन्होंने बताया कि एक बार बादशाह सलामत ने उनके बुज़ुर्गों से कहा कि ऐसी चीज़ बनाओ जो आग से ना पके ना पानी से बने। उन्होंने ऐसी चीज़ बनाई और बादशाह को खूब पसंद आई। वे बढ़ाई करते हुए कहते हैं कि खानदानी नानवाई कुएं में भी रोटी पका सकता है। लेखिका ने इस कहावत की सच्चाई पर प्रश्न चिन्ह लगाया तो वे भड़क उठे। लेखिका जानना चाहती थी कि उनके बुज़ुर्ग किस बादशाह के यहाँ काम करते थे। ठीक है, वो अपनी जैसे जैसे बोलते हैं ना, अतिशयोक्ति अलंकार, बड़ा चढ़ाकर बातें करना कुछ लोगों की आदत में शुमार होता है। तो नसीरुद्दीन ने कहा कि उनके जो खानदान है उसके वो तो ये इसलिए प्रसिद्ध है कि वो कुएं में भी रोटी पका सकता है। यदि कोई खानदानी नानबाई हो तो वो कुएं में भी रोटी पका सकता है, भट्टी की तो बात ही क्या, नान की तो बात ही क्या। तो लेखिका ने इस कहावत पर उन्होंने सोचा ये मात्र एक कहावत है, तो इस कहावत पर उन्होंने प्रश्न चिन्ह लगाया, ऐसा भी संभव है क्या? तो मियाँ नसीरुद्दीन भड़क उठे।
है ना, गुस्सा हो गए। और लेखिका ने लेखिका जानना चाहती थी कि बुज़ुर्ग जो है, उनके जो बुज़ुर्ग थे खानदान के, वो किस बादशाह के यहाँ काम करते थे। बादशाह का तो नाम ही नहीं बताया, बस बादशाह बादशाह बोल के रह गए। तो बादशाह का नाम तो पता चले भैया, कौन से बादशाह सलामत के यहाँ काम करते थे। तो जब ये पूछा उन्होंने तो उनका स्वर बदल गया मियाँ नसीरुद्दीन का। वे बादशाह का नाम स्वयं भी नहीं जानते थे, वे इधर उधर की बातें करने लगे। अंत में खींचकर बोले कि आपको कौन सा उस बादशाह के नाम चिट्ठी पत्री भेजनी है। मतलब वो बताना ही नहीं चाहते थे और वो बड़ी बड़ी बातें डींग हाँक रहे थे एक तरह से। लेखिका से पीछा छुड़ाने की गरज से उन्होंने बब्बन मियाँ को भट्टी सुलगाने का आदेश दिया। उन्होंने कहा, ये बब्बन मियाँ भट्टी सुलगाओ, चलो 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 रोटी बनाएंगे। इस तरीके से उन्होंने बोलना शुरू कर दिया। मतलब कहने का मतलब था कि वो पीछा छुड़ाना चाहते थे लेखिका से। लेखिका ने उनके बारे में पूछा तो उन्होंने कहा कि वे उन्हें मजदूरी देते हैं, यानी बब्बन मियाँ को वे मजदूरी देते हैं, उनके यहाँ वो काम करते हैं। लेखिका ने रोटियों की किस्म जानने की इच्छा जताई। उन्होंने बोला कि मैं भी जानना चाहती हूँ कि आप कितने प्रकार की रोटियाँ जानते हैं, कितने किस्मों की और उनके नाम क्या-क्या हैं। तो उन्होंने फटाफट नाम गिनवा दिए। फिर तुनक कर बोले, तुनकी पापड़ से ज़्यादा महीन होती है, तुनकी जो रोटी है वो पापड़ से भी ज़्यादा पतली होती है। फिर वे याद में खो गए और कहने लगे कि अब का समय बदल गया है, अब खाने पकाने का शौक़ पहले की तरह नहीं रह गया है और ना अब कद्र करने वाले हैं। मतलब लेखिका की तरफ इशारा करके, व्यंग्य करके वो बोले, क्योंकि लेखिका क्वेश्चन कर रही थी, उनके बारे में जानना चाह रही थी, और उन्होंने इस तरीके से एक नॉलेज भी दे दी आज के समाज के ऊपर कि अब ना खाना खाने पकाने का शौक़ पहले की तरह है और ना अब उसकी कद्र करने वाले लोग हैं। ये भी एक कला है। अब तो भारी और मोटी तंदूरी रोटी का बोलबाला है। हर व्यक्ति जल्दी में है, यानी जल्दबाजी में है। रोटी कितनी महीन बनाई जाती है ये तो अब कोई नहीं जानता, ये भी एक कला होती है। तो इस तरीके से मियाँ नसीरुद्दीन का वार्तालाप यहाँ पर लेखिका के साथ समाप्त होता है। ये शब्द चित्र था जो कि कृष्णा सोबती जी के द्वारा लिखा हुआ है। ये पार्ट यहाँ पर कंप्लीट होता है, इसका सारांश। इसके बाद चलिए हम इस पार्ट के प्रश्नोत्तर देखते हैं। तो सबसे पहले अभ्यास में पाठ के साथ में पहला प्रश्न है, मियाँ नसीरुद्दीन को नानबाइयों का मसीहा क्यों कहा गया है? देखिए उत्तर है, मियाँ नसीरुद्दीन को नानबाइयों का मसीहा कहा गया है क्योंकि वे मसीहाई अंदाज में रोटी पकाने की कला का बखान करते हैं, वर्णन करते हैं, एक्सप्लेनेशन करते हैं। वे स्वयं भी छप्पन तरह की रोटियां बनाने के लिए प्रसिद्ध हैं। फिफ्टी सिक्स टाइप्स की चपाती बनाने के लिए वो प्रसिद्ध हैं, फेमस हैं। उनका ख़ानदान जो है, उनकी जो फैमिली है, उनका जो वंश है या उनकी डायनेस्टी है, वो वर्षों से इस काम में लगी हुई है, मतलब बहुत समय से, दशकों से, ठीक है, इस काम में लगी हुई है। वे रोटी बनाने को कला मानते हैं, एक आर्ट मानते हैं तथा स्वयं को उस्ताद कहते हैं, यानी कलाकार मानते हैं, आर्टिस्ट मानते हैं। उनका बातचीत करने का ढंग भी महान कलाकारों जैसा है, जैसे कोई बड़ा आर्टिस्ट हो, बड़ा कलाकार, फिल्म डायरेक्टर या प्रोड्यूसर या फिर बड़ा एक्टर हो या बड़ा चित्रकार या बड़ा कवि या बड़ा साहित्यकार हो, पोइट हो कोई। इस तरीके से उनका बातचीत करने का कला कला बातचीत करने की कला है, बातचीत करने का ढंग है, तरीका है।
अन्य नानबाई सिर्फ रोटी पकाते हैं, वे नया कुछ नहीं कर पाते, लेकिन नसीरुद्दीन छप्पन प्रकार की रोटियां पकाते हैं, साथ ही साथ उनके अंदर तेवर भी हैं। ठीक है, दूसरा प्रश्न है, लेखिका मियाँ नसीरुद्दीन के पास क्यों गई थी? उत्तर है, लेखिका मियाँ नसीरुद्दीन के पास इसलिए गई थी क्योंकि वह रोटी बनाने की कारीगरी के बारे में जानकारी हासिल करके दूसरे लोगों को बताना चाहती थी। मियाँ नसीरुद्दीन छप्पन तरह की रोटियां बनाने के लिए मशहूर थे। वह उनकी इस कारीगरी का रहस्य भी जानना चाहती थी। वो जानना चाहती थी इसके पीछे का रहस्य क्या है कि वो छप्पन तरह की रोटियां बना लेते हैं। तो तीसरा प्रश्न है, बादशाह के नाम पर नाम का प्रसंग आते ही लेखिका की बातों में मियाँ नसीरुद्दीन की दिलचस्पी क्यों खत्म होने लगी? तो देखिए उत्तर है, लेखिका ने जब मियाँ नसीरुद्दीन से उनके खानदानी नानबाई होने का रहस्य पूछा तो तो नसीरुद्दीन ने बताया कि उनके बुजुर्ग जो हैं बादशाह सलामत के लिए भी रोटियां बनाते थे। लेखिका ने उनसे बादशाह का नाम पूछ लिया तो उनकी दिलचस्पी लेखिका की बातों में ख़त्म हो गई, क्योंकि वो बादशाह का नाम खुद भी नहीं जानते थे और शायद वो बड़ी बड़ी या तो बातें या तो डींग हाँक रहे थे या फिर सच्चाई ये थी कि वो स्वयं बादशाह का नाम नहीं जानते होंगे या उन्हें ये खुद का अपमान फील हुआ होगा। तो तीन कारणों में से कोई भी कारण हो सकता है। पहला ये, या तो वो झूठ बोल रहे थे, दूसरा ये या तो वो खुद ही बादशाह का नाम नहीं जानते थे, तीसरा ये कि या तो वो जो है वो अपना अपमान समझ रहे थे। तो सच्चाई यह थी कि वे किसी बादशाह का नाम नहीं जानते थे और ना ही उनके परिवार का किसी बादशाह से संबंध था। आंसर में ये लिखा हुआ है तो हमें ये लिखना है। बादशाह का बावर्ची होने की बात उन्होंने अपने परिवार की बढ़ाई करने के लिए कह दी थी कि बादशाह का प्रसंग आते ही वे बेरुखी दिखाने लगे, ये कारण है। ठीक है, तो उन्होंने अपने परिवार की डींग हाँकने के लिए बड़ी बड़ी बातों में ये बोल दिया कि अरे हमारे पूर्वज तो बादशाह सलामत के यहाँ रोटियाँ सेका करते थे, लेकिन ये बात केवल कोरा कोरा झूठ थी और ये केवल अपने परिवार की तारीफ़ के लिए उन्होंने बोला था। जब उनसे पूछा गया कि कौन से बादशाह के यहाँ, जरा नाम तो बताइए उन बादशाह सलामत का, तो वे बेरुखी दिखाने लगे। ठीक है, आपके समझ आ गया होगा। फिर चौथा प्रश्न है, मियाँ नसीरुद्दीन के चेहरे पर किसी दबे हुए अंधड़ के आसार देख यह मजमून न छेड़ने का फैसला का फैसला किया। इस कथन को के पहले और बाद के प्रसंग का उल्लेख करते हुए इसे स्पष्ट कीजिए। तो देखिए उत्तर है, इस कथन से पूर्व लेखिका ने मियाँ नसीरुद्दीन से नसीरुद्दीन से पूछा था कि उनके दादा और वालिद मरहूम किस बादशाह के शाही बावर्ची खाने में खिदमत करते थे। इस पर मियाँ बिगड़ गए और उन्होंने खफा होकर कहा, क्या चिट्ठी भेजोगे बादशाह सलामत के नाम, जो नाम जानना चाहते हो, जो नाम पूछ रहे हो। इसी प्रश्न के बाद उनकी दिलचस्पी खत्म हो गई। फिर उन्होंने कुछ और जानने की इच्छा नहीं जताई। अब उनके चेहरे पर ऐसा भाव उभर आया मानो वे किसी तूफान को दबाए हुए बैठे हों। उसके बाद लेखिका के मन में आया कि पूछ लें कि आपके कितने बेटे बेटियां हैं, किंतु लेखिका ने उनकी दशा देखकर यह प्रश्न नहीं किया। फिर लेखिका ने उनसे जानना चाहा कि कारीगर लोग आपकी शागिर्दी करते हैं, तो मियाँ ने गुस्से में उत्तर दिया, शागिर्दी यानी कि नौकरी।
तो मियाँ ने गुस्से में उत्तर दिया कि खाली शागिर्दी नहीं करते, दो रुपये मन आटा और चार रुपये मन मैदा के हिसाब से इन्हें मजदूरी भी देता हूँ। लेखिका द्वारा रोटियों के नाम पूछने पर भी मियाँ ने पल्ला झाड़ते हुए उसे कुछ रोटियों के नाम गिना दिए। मतलब छप्पन प्रकार का तो केवल जो है एक कहावत थी और बात वास्तव में ये सब सच नहीं था कि वे छप्पन प्रकार की रोटियां जानते थे। और जब रोटियों के नाम पूछे तो तुनक कर गुस्से में या फिर पल्ला झाड़ते हुए उन्होंने कुछ रोटियों के नाम गिना दिए। छप्पन कौन गिनाता और छप्पन कौन सुनता, ठीक है, तो कुछ रोटियों के नाम गिना दिए। इस प्रकार मियाँ नसीरुद्दीन के गुस्से के कारण लेखिका उनसे व्यक्तिगत प्रश्न ना कर सकी। यही कारण था कि लेखिका ने उनसे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं किए। ठीक है, आप समझ गए होंगे। पांचवा प्रश्न है, पाठ में मियाँ नसीरुद्दीन का शब्द चित्र लेखिका ने कैसा खींचा है? तो शब्द चित्र जो है पाठ में मियाँ नसीरुद्दीन का, वो लेखिका ने किस तरह का खींचा है, उनके क्या क्या तरीके, क्या क्या व्यक्तित्व उन्होंने बताए हैं। तो लेखिका ने खानदानी नानबाई नसीरुद्दीन के व्यक्तित्व, रुचियों और स्वभाव का शब्द चित्र खींचा। सबसे पहले व्यक्तित्व है उनका। व्यक्तित्व क्या है? वे बड़े ही बातूनी और अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनने वाले बुजुर्ग थे। उनका व्यक्तित्व बड़ा ही साधारण सा था, पर वे बड़े मसीहाई अंदाज में रोटी पकाते थे। मतलब व्यक्तित्व तो बड़ा साधारण था, पर्सनैलिटी इतनी ज़्यादा हाई नहीं थी, लेकिन वो मसीहाई अंदाज में, बड़े स्टाइलिश अंदाज में रोटी पकाते थे। स्वभाव उनका कैसा था? उनके स्वभाव में रुखाई अधिक और स्नेह कम था। रूखा स्वभाव ज़्यादा था और स्नेह यानी प्रेम कम था उनके स्वभाव में। वे सीख और तालीम के विषय में बड़े स्पष्ट थे। वे सीख और तालीम को ही सबसे ऊपर मानते थे। वो सिखाना चा, चाहते थे, सीखना नहीं जानते थे। उनका मानना था कि काम तो करने से ही आता है। सदा काम में लगे रहते थे, बोलते भी बहुत अधिक थे, ज़्यादा बोलते थे। रुचियां बताई हैं उनकी, वे स्वयं को किसी पंच हजारी से कम नहीं समझते थे। बादशाह सलामत की बातें तो ऐसे बताते थे मानो अभी बादशाह के महल से ही आ रहे हो। पंच हजारी यानी पाँच हज़ार कमाने वाला। अब जैसे आज के समय में करोड़पति अरबपति शब्द का इस्तेमाल किया जाता है, तो आज से देखिए कितने समय पहले की बात है, अगर ये पचास अस्सी साल पहले की भी बात है तो पंच हज़ारी यानी पाँच हज़ार रुपये उस समय काफ़ी बहुत ज़्यादा होते थे। तो देखिए कि वे स्वयं को किसी पंच हजारी से भी कम नहीं समझते थे। बादशाह सलामत की बातें तो ऐसे बताते थे मानो अभी बादशाह के महल से ही आ रहे हों, इस तरीके से वर्णन करते थे। उनकी रुचि उच्च पद, मान और ख्याति ही की ही थी और वे अपने हुनर में माहिर थे। ठीक है, तो देखिए उदाहरण है इसमें, एक उदाहरण दिया है, मियाँ चारपाई पर बैठे बीड़ी का मज़ा ले रहे थे, मौसमों की मौसमों की मार से पका चेहरा, आंख में काइयाँ, भोलापन और पेशानी पर मज़े हुए कारीगर के तेवर। इस प्रकार का शब्द चित्र पाठक के समक्ष नायक को साकार वर्णन करता है। तो इस प्रकार से ये प्रश्न उत्तर यहाँ पर कंप्लीट होते हैं। इसके बाद पाठ के आसपास के में भी कुछ क्वेश्चन है, चार क्वेश्चन है। पहला प्रश्न है, मियाँ नसीरुद्दीन की कौन सी बातें आपको अच्छी लगी? उत्तर है, मियाँ नसीरुद्दीन की निम्नलिखित बातें हमें अच्छी लगी। कौन कौन सी बातें अच्छी लगी? पहला है, काम में लिखेंगे, वे काम को अधिक महत्व देते थे, यह बहुत अच्छी बात है, काम को महत्व देना चाहिए। बातचीत के दौरान भी उनका ध्यान अपने काम में होता था, यह उनका गुण है। दूसरा है, वे हर बात का उत्तर पूरे आत्मविश्वास के साथ देते थे, चाहे झूठ हो या सच।
तीसरा है, वे शागिर्दों का शोषण नहीं करते थे, उन्हें काम सिखाते भी थे और वेतन भी देते थे। ठीक है, खुद भी सिखाते थे और उनका मेहनताना भी उनको पूरा पूरा देते थे। चौथा उनका गुण है, चौथी अच्छाई उनकी ये है कि वे छप्पन तरह की रोटियां बनाने में माहिर हैं। पांचवा गुण उनका ये है कि उनकी बातचीत की शैली आकर्षक है। तो देखिए सारी बुराइयां नहीं, कुछ अच्छाइयाँ भी हैं उनके अंदर। ठीक है, प्रश्न क्रमांक दो है, तालीम की तालीम ही बड़ी चीज़ होती है। यहाँ लेखक ने तालीम शब्द का दो बार प्रयोग क्यों किया है? क्या आप दूसरी बार आए तालीम शब्द की जगह कोई अन्य शब्द रख सकते हैं? लिखिए। तो उत्तर है, तालीम शब्द का प्रयोग दो बार भाषा सौंदर्य में वृद्धि करने के लिए किया गया है, यानी भाषा की सुंदरता बढ़ाने के लिए, भाषा का अट्रैक्शन बढ़ाने के लिए किया गया है। यहाँ तालीम का अर्थ शिक्षा और समझ से है, यानी शिक्षा को कैसे पाना है ये समझ भी होनी चाहिए। शिक्षा की शिक्षा कैसे पाई जाए इसकी शिक्षा भी बहुत बड़ी बात है, ये इसकी शिक्षा लेना भी बहुत बड़ी बात है। तो तालीम का अर्थ यहाँ पे पहले तालीम का अर्थ शिक्षा और दूसरे तालीम का अर्थ समझ। तो पहली बार उर्दू शब्द तालीम का अर्थ है शिक्षा, दूसरा अर्थ है समझ और पकड़, अर्थात शिक्षा की पकड़ भी होनी चाहिए, ये भी उनका कहने का तात्पर्य था। यह कथन मियाँ उस समय कहते हैं जब वे बता रहे थे कि बचपन से इस खानबाई काम को देखते हुए भट्टी सुलगाना, बर्तन धोना आदि अनेकों काम को करते करते उन्हें तालीम की पकड़ आती गई। ये भी कहने का तात्पर्य था। तो तालीम की तालीम से कई मीनिंग निकल सकते हैं। अतः यहाँ दूसरी बार प्रयुक्त तालीम शब्द के स्थान पर पकड़ समझ को प्रयोग किया जा सकता है कि उन्होंने शिक्षा को कैसे पकड़ा, शिक्षा को, अपनी शिक्षा को कैसे सीखा, तालीम की तालीम कैसे पाई। फिर इसके बाद प्रश्न क्रमांक तीन है, मियाँ नसीरुद्दीन तीसरी पीढ़ी के हैं जिसने अपने खानदानी व्यवसाय को अपनाया। वर्तमान समय में प्रायः लोग अपने पारंपरिक व्यवसाय को नहीं अपना रहे हैं, ऐसा क्यों? तो मियाँ नसीर नसीरुद्दीन के पिता मियाँ बरकत शाही तथा दादा मियाँ कल्लन खानदाही नानबाई थे। ठीक है, खानदानी यानी अपनी पुश्तों से थे, पीढ़ियों से थे। मियाँ ने भी इस व्यवसाय को अपनाया, अपने पूर्वजों के, अपने पुरखों के व्यवसाय को अपना लिया। आजकल लोग अपने पारंपरिक व्यवसाय को नहीं अपना रहे, इसके कई कारण हो सकते हैं। पहला, व्यवसाय से निर्वाह ना होना, यानी गुजारा न चलना, क्योंकि पुराने व्यवसायों से आय बहुत कम होती है। दूसरा, नए तरह के व्यवसायों का प्रारंभ हो गया है। अब नई तकनीक व रुचियों में बदलाव के कारण नए नए व्यवसाय शुरू हो गए हैं जिनमें आमदनी ज़्यादा होती है, इसीलिए पुराने व्यवसायों को, पुश्तैनी व्यवसायों को लोग छोड़ रहे हैं। तीसरा, शिक्षा के प्रसार के कारण सेवा क्षेत्र में बढ़ोतरी हो गई है। अब शिक्षा का महत्व बढ़ गया है, शिक्षा का प्रसार बढ़ गया है, तो कौन खानदानी पुश्तैनी काम करेगा? अब कोई नया नया भी काम करेगा, नए हाथ भी आजमाएगा। तो अब यह क्षेत्र उद्योग व कृषि क्षेत्र से बड़ा हो गया है। पहले यह क्षेत्र क्षेत्र आज की तरह व्यापक नहीं था। चौथा प्रश्न है, मियाँ कहीं अखबार अखबार नवीस तो नहीं हो? यह तो खोजियों की खुरापात है। अखबार की भूमिका को देखते हुए इस पर टिप्पणी करें। तो आज का युग विज्ञापन का युग है और आज समाचार पत्र विज्ञापन का उत्तम साधन है। समाचार पत्र से सबसे अच्छा एडवर्टाइजमेंट किया जा सकता है, विज्ञापन यानी एडवर्टाइजमेंट। गांव, शहर, कस्बा या महानगर सभी जगह अनेक अखबार छपते हैं। होड़ा होड़ी में ज़ोरदार से ज़ोरदार गर्मा गर्म तेज़ खबरें छापकर हर एक दूसरे से ऊपर जाना चाहता है।
ऐसे में पत्रकारों को प्रतिपल नई से नई खबर चाहिए, चाहे सामान्य सी बातें हों, वे उसे बड़ा चढ़ाकर सुर्खियों में ले, ले आते हैं। तो यहाँ पे उन्होंने मियाँ नसीरुद्दीन ने पूछा था कि आप अखबार वाले तो नहीं हो, ठीक है, अखबार नवीस तो नहीं हो। ऐसे में क्या हुआ कि एक की चार लगाकर मिर्च मसाले के साथ पेश करते हैं, या मियाँ नसीरुद्दीन अखबार पढ़ने और छापने वाले दोनों से ही नाराज़ हैं, जो कि काफ़ी हद तक ठीक है। कई बार अखबार वाले बात को ऐसा तोड़ मरोड़ कर पेश करते हैं कि बाल की खाल उधेड़ डालते हैं, जिससे साधारण लोग परेशान हो जाते हैं। यहाँ दूसरा पहलू भ्रष्ट लोगों को लाइन पर लाने के लिए ठीक भी है, सही है, ठीक है। पकवानों को जाने, अब देखिए आगे बढ़ते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, पाठ में आए रोटियों के अलग-अलग नामों की सूची बनाइए और उनके बारे में जानकारी प्राप्त करिए। तो पाठ में किन किन रोटियों के नाम आए हैं, तो यहाँ पे दस रोटियों के नाम आए हैं, आप उनके बारे में जानकारी निकाल सकते हैं इंटरनेट से, ठीक है। तो उन रोटियों के नाम बता देते हैं। पहला है बाकर खानी, दूसरा है शीरमाल, तीसरा है ताफ्तान, फिर बेसनी, फिर खमीरी, फिर रूमाली, फिर गाँव, फिर दीदा, गाजेबान और तुनकी। ये रोटियाँ, तुनकी जो है वो पापड़ से भी ज़्यादा पतली होती है। अपने परिवेश के ऐसे लोगों से संपर्क बनाएं जो इन रोटियों की जानकारी दे सकें, ठीक है। अगला है भाषा की बात। भाषा की बात में पहला क्वेश्चन है, तीन चार वाक्यों में अनुकूल प्रसंग तैयार कर नीचे दिए गए वाक्यों का इस्तेमाल कीजिए। तो हमें तीन वाक्य दिए हैं, पंच हजारी अंदाज से सिर हिलाया, दूसरा आंखों के कंचे हम पर फेर दिए, तीसरा आ बैठे उन्हीं के ठिए पर। तो देखिए उत्तर है, कक्षा में सहपाठियों के साथ मिलकर सभी छोटे-छोटे प्रसंग तैयार करके सुनाइए जिसमें मुहावरों के भांति की भांति उपयुक्त वाक्यांशों का प्रयोग किया गया हो। जैसे देखिए आप नीचे लिखें, बूढ़े भिखारी ने पंच हजारी अंदाज में मुझे आशीर्वाद देते हुए कहा, जा बच्चा हमारी दुआ तेरे साथ है, और पैसे अपनी झोली में रखकर आंखों के कंचे मुझ पर फेरता हुआ चला गया। मेरे साथी ने बताया, पिछले दस साल से यह इसी जगह भीख मांगता है। पहले इसके पिताजी मांगते थे और फिर यह आ बैठा उन्हीं के ठिए पर। तो देखिए यहाँ पर प्रयोग हो गया, तीनों वाक्य प्रयोग हो गए। पंच हजारी अंदाज में सिर हिलाया, आंखों के कंचे हम पर फेर दिए, आ बैठे उन्हीं के ठिए पर, ठीक है। इसके बाद देखिए दूसरा प्रश्न है, बिटर बिटर देखना, यहाँ देखने के एक खास तरीके को प्रकट किया गया है। देखने संबंधी इस प्रकार के चार क्रिया विशेषणों का प्रयोग कीजिए। देखने के लिए कौन से क्रिया विशेषण एडजेक्टिव प्रयोग किए जाते हैं ये बताना है हमें। तो जैसे घूर घूर कर देखना, चार बताने हैं। पहला है घूर घूर कर देखना, इसका वाक्य हो जाएगा बस में युवक सुंदर लड़की को घूर घूर कर देख रहा था। दूसरा टकटकी लगाकर देखना, इसका हो जाएगा दीपावली पर दियों की पंक्ति को टकटकी लगाकर देखा जाता है। तीसरा हो जाएगा चोरी चोरी देखना, मोहन पार्क में बैठी युवती को चोरी चोरी देख रहा था। चौथा हो जाएगा सहमी सहमी नज़रों से देखना, तो इसका हो जाएगा शेर से बचने में सफल विनोद सबको सहमी सहमी नज़रों से देखता रहा, ठीक है। इस प्रकार से हो गया। प्रश्न क्रमांक तीन है, देखिए नीचे दिए वाक्यों में अर्थ पर बल देने के लिए शब्द क्रम परिवर्तित किया गया है। सामान्यतः इन वाक्यों को किस क्रम में लिखा जाता है, लिखें। देखिए मियाँ मशहूर है छप्पन किस्म की रोटियां बनाने के लिए, ये एक मुहावरेदार भाषा में कहा गया है, थोड़ा अदल बदल करके। इनको हम वैसे सही क्रम में अगर व्याकरण के अकॉर्डिंग देखें तो कैसे लिखेंगे ये हमें बताना है, ठीक है। जैसे हम बातचीत करते हैं तो कई बार ऐसा होता है कि हम व्याकरण नहीं देखते, हम आगे पीछे शब्दों को लगा के बोलते हैं। तो ऐसे यहाँ पर चार वाक्य दिए हैं, जैसे कि मियाँ मशहूर हैं छप्पन किस्म की रोटियाँ बनाने के लिए। दूसरा, निकाल लेंगे वक्त थोड़ा। तीसरा, दिमाग में चक्कर काट गई है बात। चौथा, रोटी जनाब पकती है आँच से। ठीक है, ये बात करने का एक तरीका होता है ना, लेकिन व्याकरण के अकॉर्डिंग ये थोड़ा सा गलत है। तो उत्तर इसमें देखिए, पहला हो जाएगा मियाँ मशहूर हैं छप्पन किस्म की रोटियाँ बनाने के लिए, इसका सही क्रम होगा मियाँ छप्पन किस्म की रोटियाँ बनाने के लिए मशहूर हैं। दूसरा है निकाल लेंगे तो वक्त थोड़ा, इसका सही क्रम होगा थोड़ा वक्त निकाल लेंगे। तीसरा है दिमाग में चक्कर काट गई है बात, इसका सही क्रम होगा बात दिमाग में चक्कर काट गई है। फिर उसके बाद चौथा है रोटी जनाब पकती है आँच से, इसका सही क्रम होगा जनाब रोटी आँच से पकती है। तो इनके सही क्रम जमाने पर इनको इनका व्याकरणिक क्रम सही हो जाएगा। ये व्याकरण की इनमें गलतियां थी, लेकिन बातचीत के ढंग में ये वाक्य इसी तरीके से इस्तेमाल जो जो है लोग कर लेते हैं। तो इस प्रकार से पूरे पाठ का अभ्यास यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद आप देख सकते हैं कि इस पाठ के जो है कठिन शब्दों के अर्थ हमें दिए हैं, यानी शब्दार्थ दिए हैं, जिससे कि आप पाठ को अच्छे से समझ सकते हैं। पाठ में जो कठिन शब्द आए हैं उनके मीनिंग समझ सकते हैं, कई बार वो नहीं आते समझ में। तो देखिए ये मैंने स्क्रीन पे भी देखे रखे हैं आपके लिए, आप धीरे धीरे इनको पढ़ लीजिए और ये आप वीडियो पॉज करके भी देख सकते हैं, अपनी अपनी बुक्स में भी पढ़ सकते हैं, जिनसे आपको इन शब्दों के मीनिंग समझ में आ जाएंगे। जैसे ये पार्ट कंप्लीट होता है। Thank you so much, बहुत बहुत धन्यवाद।